तो आज हमारे किचन में बनने जा रही है malaimasalapaneer की रेसिपी और ये हम बनाएँगे विदाउट onion garlic, बिना लहसुन प्याज की सब्जी बनने जा रही है। और घर के बने हुए paneer से मैं आपको बनाना बताऊँगी। और मैंने बोला था कि जब घर का paneer हम paneer बना रहे हैं तो मैंने बोला था कि कुछ रेसिपीज़ मैं आपको बताऊँगी, तो वही मैं आज बनाने जा रही हूँ। तो मैंने ये paneer बनाकर एक हफ्ते तक देखिए, पहले एक हफ्ते पहले मैंने इसे बनाया था और पानी में डालकर रख दिया था, तो आज भी ये एक हफ्ते बाद भी फ्रेश है एकदम। और एक बार मैंने पानी चेंज किया होगा बस इसका, और इसके बाद हम इसका paneer बनाने जा रहे हैं। एकदम फ्रेश paneer है ये, ख़राब नहीं होता। और आप दुकान से लाते हैं तो थोड़ा सा हार्ड भी रहता है, लेकिन ये एकदम क्रीमी और सॉफ्ट है। तो हमने paneer को कट कर लिया है। अब हम मसाला तैयार करने के लिए टमाटर कट कर लेते हैं। तो टमाटर को बस रफली चॉप करना है। तो चार बड़े टमाटर मैंने ले लिए हैं और इस तरह से हमें ग्रेवी की तैयारी करना है। अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें डाल देंगे टमाटर और साथ में डाल देंगे अदरक के टुकड़े। तो ये एक इंच के करीब अदरक का टुकड़ा है। और इसके बाद मैं इसमें डाल देती हूँ हरी मिर्च। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं कुछ काजू है, तो पाँच से छः काजू है और दो टेबल स्पून मैंने मूंगफली ली है। तो बिना काजू के भी रेसिपी कैसे बनाई जाती है ये मैंने पहले ही वीडियो अपलोड कर रखा है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। जब वो आप रेसिपी बनाएँगे बिना काजू के भी तो आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि इसमें काजू नहीं है। और ये हमने एकदम स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। तो यहाँ हमने कुछ मसाले तैयार किए हैं। तो यहाँ धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्च को एक साथ मिलाकर रख लेते हैं। अब हम लेते हैं एक कढ़ाई और उसमें डाल लेते हैं एक टेबल स्पून घी। घी ही यूज़ करना है, आप कोई अगर घी नहीं करना चाहते तो तेल भी कर सकते हैं, लेकिन घी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है क्योंकि malai paneer है ये। और एक चम्मच हम इसमें जीरा डालेंगे। अब हम डाल देते हैं हमारा काजू और टमाटर का पेस्ट और अच्छे से भूनेंगे इस पेस्ट को ताकि ये जो मसाला है तेल छोड़ने लगे तब तक हमें इसे भूनना है। और बहुत ज़्यादा फ्लेम को हाई नहीं रखना है, नहीं तो और चलाते रहना, नहीं तो काजू का जो पेस्ट इसमें डाला हुआ है इसकी वजह से मसाला चिपकने लगता है। और नमक डाल देते हैं। इसके बाद हम इसमें देखेंगे कि यहाँ थोड़े से बबल्स उछलने लगते हैं, हाथों में लगने लगता है, तो थोड़ा देर हम इसे ढक देते हैं और इसे दो से तीन मिनट ढक कर पकाएँगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे, एकदम छोड़ना नहीं है। तो हमने ढक दिया है और दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं यहाँ उछलना भी इसका बंद हो गया है और थोड़ा सा मसाला भी भुनने लगा है। तब हम इसमें डाल देते हैं हमारे जो मसाले जो हमने मिक्स करके रखे थे उसे डाल देते हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये मसाला डालने के बाद एकदम पूरी तरह से ये उछलना बंद हो जाएगा और ये मसाले के साथ में अच्छे से इसे भूनेंगे। तो थोड़ा देर और मैं इसे ढक देती हूँ ताकि इसके ऊपर थोड़ा सा रोगन आ जाए और तेल हमारा ऊपर जाए, तब तक इसे हम पका लेंगे। तो दो से तीन मिनट के बाद ये मसाला हमारा एकदम पक चुका है और इसमें से जो कढ़ाई में चिपक रहा था अब नहीं चिपक रहा है। तो ये मसाला हमारा तैयार हो चुका है। तो मैं इसमें डाल देती हूँ घर की निकली हुई फ्रेश दूध की जो मलाई रहती है उसे डाल देते हैं। और मलाई डालने के बाद मसाले में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और हमने बहुत कम घी और तेल का यूज़ किया है। तो इसमें बहुत ज़्यादा तेल तो नहीं छोड़ेगा मसाला, लेकिन चिपकना बंद हो जाएगा, तब हम समझ जाएँगे कि यहाँ मसाला भुन चुका है। तो मलाई डालने के बाद थोड़ा सा फील हो रहा है कि इसमें थोड़ा सा घी भी आ गया है। तो एक छोटी चम्मच मैं घी और डालूँगी ताकि थोड़ा सा ये और इसमें थोड़ा चिपकना बंद हो जाए मसाला। तो यहाँ घी डालने के बाद और अच्छी तरह से ये भुन चुका है। बहुत ज़्यादा तेल और घी नहीं छोड़ेगा मसाला, क्योंकि हमने बहुत कम तेल और घी डाला है। तो ये उन लोगों के लिए भी यूज़फुल है ये वाली रेसिपी जो बहुत कम तेल और घी यूज़ करते हैं और जिनको बहुत कम तेल और घी खाना चाहिए उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छी रहेगी ये रेसिपी। तो हमने डाल दिया है इसमें paneer और paneer को थोड़ा सा मिक्स करेंगे, बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करेंगे। और आधी चम्मच के करीब मैंने इसमें शुगर डाली है, क्योंकि हमने जो टमाटर डाले हैं तो शुगर डालने से दोनों में बैलेंस होगा और खट्टा नहीं लगेगा जो paneer हम बना रहे हैं malai paneer. तो malai paneer बहुत ज़्यादा खट्टी अच्छी नहीं लगती है, थोड़ा सा उसमें स्वीटनेस रहना चाहिए। तो मैंने इसमें डाल दिया है एक से डेढ़ कप पानी और इसे हम बॉयल होने के लिए छोड़ देते हैं। और बॉयल होने के बाद इसमें जो रोगन आएगा तभी हम समझेंगे कि ये पक चुका है। तो दो से तीन मिनट तक हम इसे पका लेते हैं ढककर। और दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं खुद ही कि इसमें ऊपर रोगन आ चुका है। और हमने तेल और घी बहुत कम डाला है, उसके बाद ही ये पकने के बाद इसमें रोगन ऊपर आ जाता है, क्योंकि बहुत अच्छी तरह से ये पक चुका है। तो तैयार हो चुकी है यहाँ होममेड paneer से बनी एक न्यू रेसिपी malaimasalapaneer। लास्ट में हम इसमें डाल देते हैं कसूरी मेथी। कसूरी मेथी कैसे बनाई जाती है इसका वीडियो भी मैं जल्द ही अपलोड कर दूंगी, तो आप जाकर मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए न्यू न्यू रेसिपीज़ जानने के लिए, और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ में।